जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है नीतीश और ये आपको देखने को मिलता है Realme UI 3.0। Finally Realme ने realme 7 Pro के अंदर realme UI 3.0 का जो अपडेट है F.10 का वो प्रोवाइड करवा दिया है और काफ़ी सारे यूज़र को अपडेट देखने को मिल भी चुका है। वेल, मैं इस अपडेट को लगभग यूज़ कर रहा हूं एक दिन से और आज की इस वीडियो में इसी अपडेट के बारे में बात करेंगे। वेल, कौन कौन से नए फीचर्स देखने को मिले हैं, साथ में वॉइस चेंजर का फीचर आया कि नहीं आया, AOD Customization देखने को मिला कि नहीं मिला, इसी के साथ आप लोगों को जो डाउट्स थे उनको भी इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो ओवरऑल वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी। इस टाइप की वीडियो अगर आप लोगों को फ्यूचर में और चाहिए तो नीचे आप लोगों को लाल कलर का बटन देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग ऑल पे प्रेस कर सकते हो। सो लेट्स बिगिन। अब दोस्तों बात की जाए अपडेट के बारे में तो सबसे पहले आप लोग अपडेट का वर्जन और साइज़ एक बार चेकआउट कर लें। वेल, आपको वर्जन F.10 देखने को मिलेगा और साइज़ देखने को मिलता है 5.05 GB। तो इस अपडेट के अंदर आप लोगों को एंड्रॉयड 12 का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा और साथ में realme UI 3.0 भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात की जाए फीचर के बारे में तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं होम स्क्रीन से। वेल, कुछ इस टाइप का होम स्क्रीन का जो सेटअप है वो आपको देखने को मिलेगा। जैसे आप लोग अपनी स्क्रीन को पिंच करोगे आप लोगों को नीचे वॉलपेपर, आइकन, लेआउट, ट्रांजैक्शन और मोर के फीचर देखने को मिल जाएंगे। वेल, वॉलपेपर के सेक्शन में आप लोगों को स्टैटिक और लाइव वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिलेगा। स्टैटिक सेक्शन में आप लोगों को थोड़े बहुत नए लाइव वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन लाइव वॉलपेपर के सेक्शन में कोई भी नया लाइव वॉलपेपर देखने को नहीं मिलता। जैसे आप लोग किसी लाइव वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करोगे, अप्लाई करोगे, यहाँ पर आप लोग lock screen, home screen and दोनों को एक साथ एडजस्ट करके अप्लाई कर सकते हो। वेल, अप्लाई करने के बाद आप लोगों को एक नया फीचर देखने को मिल जाता है इंटेंटिव वॉलपेपर का। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे आप लोग अपना एक वॉलपेपर जो है किसी एक इमेज या कलर से ऑटोमेटिकली करेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ अगर आप लोग अपने आइकन को कस्टमाइज करना चाहते हो तो सिंपली स्क्रीन को पिंच कीजिए, सेकंड नंबर के ऊपर आप लोगों को आइकन को कस्टमाइज करने के जो फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। आप लोगों को लेआउट के सेक्शन में बहुत ज़्यादा लेआउट्स देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ ट्रांजैक्शन और अगर आप लोगों को विजिट को अप्लाई या रिमूव करना है तो वो फीचर आप लोगों को प्लस का आइकन अब ऊपर देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए, बहुत सारे विजिट एंड्रॉयड 12 के आपको देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ मोर के ऊपर क्लिक करोगे तो होम एंड लॉक स्क्रीन की जो सेटिंग है वो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएंगी। कुछ इस टाइप को होम स्क्रीन का सेटअप देखने को मिलेगा, साथ में वन प्लस का क्लॉक विजिट भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात की जाए अगले फीचर के बारे में तो वो आपको देखने को मिलते हैं यूआई चेंजेस के। वेल, सबसे पहले सेटिंग की बात की जाए तो कुछ इस टाइप का सेटिंग का यूआई देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर आपको सेटिंग की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी, नीचे आप लोगों को जो टॉगल्स हैं उनका भी आप लोगों को नया डिजाइन देखने को मिल जाएगा।
बात की जाए नेटवर्किंग फीचर के बारे में तो नेटवर्किंग फीचर्स के सेक्शन में आप लोगों को private DNS and quick device connect के ये जो दो फीचर्स हैं रियलमी ने नए ऐड किए हैं। इसी के साथ दोस्तों अब बात की जाए पर्सनलाइजेशन के सेक्शन की तो कुछ इस टाइप का पर्सनलाइजेशन का सेक्शन आपको देखने को मिलेगा, जहां पर आप लोग अपने wallpaper, AOD, theme, icon, quick setting, colours, font and display and fingerprint animation को एडजस्ट कर सकते हो। अब दोस्तों बात की जाए AOD Customization की तो आप लोगों को AOD Customization देखने को नहीं मिली है इस अपडेट के अंदर। आप लोगों को सिंपली जो ब्लैक एंड व्हाइट AOD है वही देखने को मिलती है। इसी के साथ दोस्तों अगर आप लोग कलर के सेक्शन को ओपन करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर वॉलपेपर कलर पिकिंग का एक फीचर देखने को मिलेगा और इस फीचर्स को अगर आप लोग यूज करोगे तो आप लोगों को जो टॉगल्स के कलर हैं सेम आप लोगों को आपके वॉलपेपर के कलर के जैसे देखने को मिलेंगे। साथ में अगर आप लोग अपनी थीम क्विक सेटिंग को एडजस्ट करना चाहते हो तो ये सभी फीचर्स आप लोगों को एक ही सेक्शन के अंदर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों बात की जाए home screen and lock screen की फीचर के बारे में तो आप लोगों को realme UI 2.0 के ये जो फीचर्स हैं यहाँ पर देखने को मिलते हैं, बट थोड़े बहुत रियलमी ने जो नए फीचर्स हैं वो भी ऐड किए हैं। सबसे वाला फीचर आपको देखने को मिल जाएगा लॉक स्क्रीन शॉर्टकट्स का। आप लोगों को लॉक स्क्रीन के ऊपर Google Assistant, Glance for Realme और नन गूगल पे डिवाइस कंट्रोल के ये जो फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों को कोई भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है होम एंड लॉक स्क्रीन के अंदर। वेल जो realme UI 2.0 के फीचर्स हैं वही आपको देखने को मिलते हैं। वेल अब बात की जाए डिस्प्ले के फीचर के बारे में तो वो आपको मिलेंगे सेटिंग के अंदर। आपको जाना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में, आप लोगों को लाइट मोड और डार्क मोड देखने को मिल जाएंगे। वेल डार्क मोड के सेक्शन में आप लोगों को इस बार जो रियलमी ने डार्क मोड प्रोवाइड करवाया है बिल्कुल डार्क प्रोवाइड करवाया, कोई भी इशू आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगा। इसी के साथ आप लोगों को वीडियो कलर एनहांसर का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग इस फीचर्स को एनेबल करते हो तो आप लोगों के डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो थोड़े बहुत आपको सैचुरेटेड देखने को मिलेंगे, जिससे आप लोगों का जो व्यूइंग एंगल है आपको काफ़ी मस्त देखने को मिलेगा। साथ में और कोई भी नया फीचर्स आप लोगों को डिस्प्ले के सेक्शन में देखने को नहीं मिला है, बट जो डार्क मोड है रियलमी ने काफ़ी अच्छे तरीके से उसको मॉडिफाई किया है। अब दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन के सेक्शन में भी आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा जो नए फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। पूरा का पूरा जो यूआई है साउंड एंड सेक्शन का वो आप लोगों को चेंज देखने को मिलेगा। साथ में आप लोगों को रियल साउंड टेक्नोलॉजी के फीचर देखने को मिल जाएंगे, हैप्टिक टोन्स देखने को मिल जाएंगे। आप लोग अपने हैप्टिक फीडबैक और जो वाइब्रेट ऑन टच के फीचर्स हैं और जो साउंड्स हैं उनको एडजस्ट कर सकते हो। इसी के साथ दोस्तों एडवांस सेटिंग्स के अंदर आप लोगों को वॉल्यूम बटन के फंक्शन को एडजस्ट करने के फीचर्स, डिफॉल्ट रिकॉर्डर और इन ईयर मॉनिटरिंग के जो फीचर हैं वो भी देखने को मिल जाएंगे। बट जो मुझे काफ़ी नया फीचर लगा वो अगर आप लोग वॉल्यूम पैनल का टॉगल यूआई देखें तो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा और मुझे जो वॉल्यूम टॉगल्स है काफ़ी पसंद आया। अगर आप लोग सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली जो आप लोगों की साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग्स हैं वो ओपन हो जाएंगी और साउंड एंड वाइब्रेशन में भी आप लोगों को रियलमी ने काफ़ी अच्छी मॉडिफिकेशन इस बार की है। दोस्तों बात की जाए notification panel and status bar के बारे में तो कुछ इस टाइप का नोटिफिकेशन पैनल आप लोगों को realme UI 3.0 में देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर आप लोगों को मीडिया आउटपुट का फीचर मिलेगा। जो भी डिवाइसेस मीडिया के आपके डिवाइस का कनेक्टेड होंगे वो आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ जो पूरा का पूरा यूआई है नोटिफिकेशन टॉगल का, बिल्कुल डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा as compare to realme UI 2.0। और जो टॉगल्स हैं मुझे काफ़ी पसंद आए और साथ में जो बैकग्राउंड में आप लोगों को ब्लर देखने को मिलता है लिटरली काफ़ी कूल देखने में लग रहा है। इसी के साथ अगर आप लोग इसको एडजस्ट या कस्टमाइज करना चाहते हो, सेटिंग के अंदर जाइए, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में आप लोगों को पूरे फीचर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप लोग स्टेटस बार को कस्टमाइज करना चाहते हो, क्लिक कीजिए, आप लोगों को यहाँ पर टाइमिंग साथ में बैटरी स्टाइल को एडजस्ट करने के जो फीचर्स हैं हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, लूप, वो देखने को मिल जाएंगे। साथ में अगर आप लोग अपने बैटरी परसेंटेज को एडजस्ट करना चाहते हो तो ये फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ अगर आप लोगों को जो नोटिफिकेशन पैनल के ऊपर बार्स देखने को मिलते हैं, इनके अंदर जो फीचर्स है इनको एडजस्ट करना है तो इनको भी आप लोग हाइड या अनहाइड कर सकते हो। एंड मोर सेटिंग्स के अंदर आप लोगों को बबल, साथ में enhance notification and display notification drawer के जो फीचर्स हैं वो आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। यानी कि आप लोग अपने हिसाब से अपने जो पूरा नोटिफिकेशन का यूआई है इसको कस्टमाइज कर सकते हो। अब दोस्तों पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के सेक्शन में आप लोगों को lock screen password, face, fingerprint, privacy password, साथ में manage password and system security के जो फीचर हैं वो देखने को मिल जाएंगे। सिस्टम सिक्योरिटी के अंदर आप लोगों को पूरी की पूरी गूगल की सिक्योरिटी देखने को मिलेगी। पेमेंट प्रोटेक्शन, स्मार्ट लॉक के जो फीचर्स हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे और जिनको आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर पाओगे और एंड्रॉयड 12 की पूरी पूरी जो सिक्योरिटी है वो आपको देखने को मिलेगी। साथ में प्राइवेसी के सेक्शन में आप लोगों को प्राइवेसी प्रोटेक्शन में app lock, hide app, private save, system cloner के फीचर देखने को मिल जाएंगे। साथ में एंड्रॉयड 12 एंड गूगल की सिक्योरिटी देखने को मिलेगी। Main features camera access, microphone access को आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाओगे। एंड नोटिफिकेशन पैनल में ही आप लोगों को माइक्रोफोन एंड जो कैमरा के एक्सेस हैं वो देखने को मिल जाएंगे। आप लोग सिंपली इनको ऑफ कर दोगे तो आपके डिवाइस का जो माइक्रोफोन है वर्क नहीं करेगा। तो ये जो फीचर्स हैं आप लोगों ने ऑन रखने हैं जब आप लोगों को यूज़ करने हैं। अगर आप लोग यूज़ नहीं करें तो आप लोग इन फीचर्स को ऑफ भी रख सकते हो। अब दोस्तों realme UI 3.0 में कुछ इस टाइप का बैटरी का सेक्शन आपको देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर आप लोगों को बैटरी बार देखने को मिलेगी और पूरी की पूरी MIUI 12 की कॉपी देखने को मिल रही है। Power saving mode, super power saving mode आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड एडवांस सेटिंग्स के अंदर realme UI 2.0 के सारे फीचर देखने को मिलते हैं। बट जो ग्राफ का फीचर है मुझे काफ़ी यूजफुल लगा, वो आपको देखने को मिल चुका है। आप लोग ग्राफ से देख सकते हो कितना बैटरी ड्रेनिंग आपके डिवाइस में हुआ, कब हुआ और कौन सी एप्लीकेशन आप लोगों की बैटरी को ज़्यादा ड्रेनिंग कर रही है। ये आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। और जो बैटरी सेक्शन का यूआई है मुझे काफ़ी पसंद आया। दोस्तों बात की जाए स्पेशल फीचर के बारे में तो आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर, तो आप लोगों को स्पेशल फीचर सेक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोगों को flexible window, quick return, quick launch, smart side bar, kid space, simple mode के जो फीचर हैं वो देखने को मिल जाएंगे। वेल फ्लेक्सिबल विंडो को आप लोग जैसे क्लिक करोगे आप लोगों की जो फ्लोटिंग विंडो है उसको आप फ्लेक्सिबल विंडो में कन्वर्ट कर सकते हो। क्विक रिटर्न का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा और ये काफ़ी परफेक्ट तरीके से वर्क कर रहा है, लेकिन अभी ये जो है सिर्फ क्लॉक एप्लीकेशन को सपोर्ट करा है, लेकिन फ्यूचर में रियलमी की जितनी भी एप्लीकेशन को सपोर्ट करेगा, quick launch, smart side bar, kid space and simple mode के जो फीचर्स हैं ये आप लोगों को realme UI 2.0 में भी देखने को मिल जाते थे। अब दोस्तों बात की जाए सिस्टम सेटिंग्स के बारे में, तो जैसे आप लोग इनके ऊपर क्लिक करोगे आप लोगों को यहाँ पर सबसे ऊपर सिस्टम के नेविगेशन देखने को मिल जाएंगे और एंड्रॉयड 12 के गैसेस का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलेगा और साथ में इनको कस्टमाइज करने के फीचर देखने को मिल जाते हैं। सेकंड नंबर के ऊपर आप लोग लैंग्वेज एंड रीजन को सिलेक्ट कर सकते हो, डेट एंड टाइम, एसेसिबिलिटी और साथ में आप लोगों को स्क्रीनशॉट का जो नया सेक्शन का यूआई है वो देखने को मिल जाएगा, जिसको एडजस्ट करना वो भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। वेल अब बात की जाए स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तो पूरा का पूरा नया यूआई देखने को मिलेगा और साथ में बात की जाए फ्रेम रेट में तो आप लोगों को 60 एफपीएस का जो सपोर्ट है वो देखने को मिल चुका है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर। इसी के साथ अगर आप लोग अपने रिकॉर्ड फ्रंट कैमरा या इसको भी कस्टमाइज करना चाहते हो तो ये फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे और साथ में ओटीजी कनेक्शन, एड्स को बंद करने का, पावर मेन्यू को एडजस्ट करने का जो ऑप्शन है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों रियलमी लैब के अंदर आप लोगों को जो स्मूथ स्क्रॉलिंग का फीचर देखने को मिलता था, realme UI 3.0 के अंदर रियलमी ने उसको रिमूव कर दिया है। आप लोगों को dual mode audio, DC dimming and sleep casual के जो फीचर्स हैं वही रियलमी लैब के अंदर देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों बात की जाए अबाउट फोन के सेक्शन के बारे में तो कुछ इस टाइप का यूआई देखने को मिलेगा एंड काफी सारे यूजर वेट कर रहे थे कि आप लोगों को रैम एक्सपेंशन का फीचर देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो फाइनली रियलमी ने रैम एक्सपेंशन का फीचर भी प्रोवाइड करवा दिया है और आप लोगों को एंड्रॉइड 12 बेस्ड जो realme UI 3.0 है वो देखने को मिलता है। और एंड्रॉइड 12 को कैसे यूज़ करना है, सिंपली आप लोगों ने इसको लॉक को 12 के ऊपर लाओगे और दोनों आपकी जो सुई देखने को मिलती है इनको एडजस्ट करोगे, एंड्रॉइड 12 आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो बात हो गई फीचर्स के बारे में। वेल अब बात की जाए बग्स के बारे में। अब दोस्तों बात की जाए सबसे पहले बग्स की तो वो आपको देखने को मिलेगा लैग इशू का। वेल अगर आप लोग अपने नोटिफिकेशन पैनल को नीचे स्क्रॉल करोगे तो कभी-कभी इसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा लैग देखने को मिलेगा, जो जिटरीनेस इशू है वो भी देखने को मिलेंगे। और सेकंड बग आपको देखने को मिलेगा कैमरा एप्लीकेशन के अंदर बार बार कभी कभी क्रैश हो रही है और साथ में बहुत ही ज़्यादा जो लैग है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। और जो पिक्चर्स क्वालिटी है बहुत ही बेकार आपको देखने को मिलेगी, बट अभी ये आपको बीटा स्टेज में देखने को मिलेगा, तो वेट कीजिए जब स्टेबल में आएगा तो ये जो बग्स हैं रियलमी फिक्स कर देगा। और थर्ड बग आपको देखने को मिलता है बैटरी ड्रेनिंग का, बहुत ही ज़्यादा बैटरी ड्रेनिंग इशू जो है realme UI 3.0 में आपको देखने को मिलेगा। और आप लोग देखिए कितना लैग इशू आपको देखने को मिला, कितना टाइम इस बैटरी सेक्शन को ओपन होने में लगा है। अब दोस्तों ये तो बात हो गई अपडेट के फीचर्स एंड बग्स के बारे में। अब दोस्तों बात की जाए अपने पर्सनल ओपिनियन के बारे में तो आप लोगों को इतना ही बोलूंगा, ये आप लोगों को बीटा अपडेट देखने को मिलता है और फर्स्ट स्टेज का है, तो आप लोगों को बहुत सारे बग्स देखने को मिलेंगे।
अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन को सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ के लिए इसको यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन अगर आप लोग बिजनेस में अपने डिवाइस को यूज़ करते हो या उसको चलाते हो तो बिल्कुल भी ट्राई मत करना, बहुत ज़्यादा बग्स आपको देखने को मिलेंगे। और कई सारे यूज़र को जो माइक का इशू देखने को मिलता था वो भी आप लोगों का नए अपडेट से ही फिक्स होगा। आप लोग अगर माइक के एक्सेस को भी प्रोवाइड करवा दोगे प्राइवेसी के सेक्शन में तो वो फिक्स नहीं होगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग इसको यूज़ करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते, लेकिन जो मेरे पर्सनल ओपिनियन है, अगर आप लोग एक यूज़र हो, अगर आप लोगों को सिर्फ टेस्ट करना है तो आप लोग इसको इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग अपने डिवाइस को किसी पर्सनल काम के लिए यूज़ करते हो और बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो उसके ऊपर आप लोग realme UI 3.0 को ट्राई मत करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा बग्स आपको देखने को मिलेंगे। सो फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में, मैं मिलूंगा आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।